Little Shots RJ Sheetal के साथ।
सुबह के ठीक सात बजे प्रदीप अपनी आंखें मलते हुए अपनी नींद को बाय बाय बोलता है और अपने बेड के पास वाले स्टूल से अपना चश्मा उठाकर पहनता है और सीधा जाकर अपना लैपटॉप ऑन करता है। और जब वो अपनी मेल्स चेक करता है तो फिर उसके चेहरे पर एक बड़ी सी स्माइल आ जाती है, क्योंकि जिस मेल का उसे इंतजार था वो आ चुकी थी, नई कंपनी से ऑफर लेटर, और वो भी फोर्टी परसेंट ग्रोथ के साथ। अब आज के टाइम में, कोविड के टाइम में, जहां पर लोगों के अप्रेजल्स नहीं हो रहे थे, वहां पर इतनी अच्छी जॉब प्रदीप के लिए ये वजह खुश होने के लिए काफी थी। और ये खुशी अपनी फैमिली के साथ साथ वो सिल्की के साथ शेयर करना चाहता था। सिल्की और प्रदीप दोनों एक साथ एक ही ऑफिस में काम करते हैं। अब प्रदीप जहां पर ऑफिस का सबसे इंटेलिजेंट और बेस्ट एम्प्लॉयज में से एक है, वहीं सिल्की ऑफिस की सबसे खूबसूरत लड़की। और सिल्की भी ऑफिस में सबसे ज्यादा बात प्रदीप के साथ ही करती है, फिर चाहे वो बात काम से जुड़ी हो या फिर उसकी पर्सनल लाइफ से। और प्रदीप वो तो सिल्की को देखते ही खो जाता है उसमें। सिल्की जब हंसती है तो उसकी हंसी में खो जाता है। जब हंसते हुए सिल्की के गाल लाल हो जाते हैं और उसकी राइट गाल पर जो तिल है वो चमकने लगता है, उस चमक में खो जाता है। जब सिल्की की जुल्फें उड़ती हैं और उन्हें समेटने के लिए वो उन्हें अपने कानों के पीछे करती है तो उन जुल्फों में खो जाता है, सिल्की की आंखों में खो जाता है। जब जब सिल्की को देखता है तो उसे लगता है कि उसे बोल दूं कि तू दुनिया की सबसे खूबसूरत लड़की है और मैं पूरी जिंदगी तेरे साथ जीना चाहता हूँ। लेकिन ये ये सारी बातें वो कभी सिल्की से नहीं कहता, क्योंकि इससे पहले ही उसका ध्यान खुद पे चला जाता है, अपने मोटे चश्मे पर, अपने बड़े हुए वजन पर और अपने बड़े हुए पेट पर चला जाता है और सोचता है कि मेरा और उसका कोई मेल नहीं है। ये कहकर अपने दिल को हर बार समझा देता है, अपने अरमानों को दबा देता है। काश कि मैं कभी उससे कह पाता, उसे बता पाता कि कितनी स्पेशल है वो मेरे लिए। ऐसे बहुत से सवाल लेकर ऑफिस पहुंचता है और सिल्की को जब अपनी जॉब के बारे में बताता है तो सिल्की पहले बहुत खुश हो जाती है और उसके बाद थोड़ी सी उदास, और प्रदीप से कहती है, तुम चले जाओगे फिर हम रोज नहीं मिल पाएंगे ना, और अभी तो हमारी love Story शुरू भी नहीं हुई, तुमने मुझे I love you नहीं बोला, मैंने तुम्हें I love you to नहीं बोला, हम लॉन्ग ड्राइव पे नहीं गए। सिल्की अभी कुछ और कहने वाली थी, प्रदीप उसे टोकते हुए और खुद को संभालते हुए, नहीं मैं तुम्हें I love you बोलता तो तुम मुझे I love you to बोलती क्या? नहीं, मेरा मतलब कि तुम कितनी सुंदर हो और मैं ऐसे, मतलब क्या। प्रदीप अपनी ही बातों में उलझा हुआ कुछ और बोलता इससे पहले ही सिल्की ने प्रदीप के लिप्स पर अपनी फिंगर रख दी और बोली, I know थोड़े टेडी बियर टाइप्स हो, पर जैसे भी हो मुझे पसंद हो, मेरे लिए स्पेशल हो। अब तुम तो पता नहीं I love you कब बोलोगे।
पर मैं बोलती हूँ I love you to. ये कहते हुए सिल्की ने प्रदीप को हग कर ली और यहाँ से शुरू हुई प्रदीप और सिल्की की ये क्यूट वाली प्यारी सी love story.